हेलो दोस्तों, Digital Image Processing के फोर्टी थर्ड वीडियो क्लास में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर Dafda हूं और इस वीडियो क्लास में हम पढ़ेंगे Bit-Plane Coding और उसको MATLAB में इम्प्लीमेंट भी करेंगे। नाम से शुरू करते हैं। Bit-Plane Coding का मीनिंग क्या होता है? Bit-Plane Coding मतलब हम हमारी डिजिटल इमेज को अलग-अलग बिट प्लेन्स में स्लाइस करेंगे और उसकी मदद से compression अचीव करेंगे। ये बिट प्लेन स्लाइसिंग हम ऑलरेडी हमारे ट्वेल्थ वीडियो क्लास में पढ़ चुके हैं, जिसका नाम था piecewise linear transformation function bit plane slicing, जहां हमने देखा था कि ये bit plane slicing image compression के लिए भी यूज़ हो सकता है इमेज एनहांसमेंट के साथ साथ। वहां हमने ये भी समझा था कि किसी इमेज को रिप्रेजेंट करने के लिए सारे बिट प्लेन्स ज़रूरी नहीं है, हम कुछ बिट प्लेन्स को ओमिट भी कर सकते हैं और इसके बावजूद भी इमेज की क्वालिटी अच्छी रहेगी। Bit-Plane Coding किसी भी मल्टी लेवल इमेज को बाई लेवल इमेजेस में विभाजित करेगा और इसके बाद हम अलग-अलग Image Compression टेक्निक सप्लाई कर सकते हैं compression अचीव करने के लिए। तो शुरू करते हैं। अभी हम अलग-अलग लॉसलेस compression टेक्निक्स पढ़ रहे हैं और Bit-Plane Coding भी एक लॉसलेस compression एल्गोरिदम है जिसकी मदद से हम इमेज कंप्लीटली रिकवर कर सकते हैं। ये इमेज की Inter-pixel redundancy रिमूव करने के लिए यूज़ होता है। Bit-Plane Coding में इमेज के बिट प्लेन को इंडिविजुअली प्रोसेस करने की योजना है। हम जानते हैं कि अगर इमेज एक 8 बिट इमेज है तो उसके 256 ग्रे लेवल्स होंगे 0 और 255 के बीच में, और हर एक पिक्सल के 8 बिट्स होंगे और हर एक पिक्सल में से हम एक एक बिट निकाल सकते हैं और इस तरह टोटल 8 बिट प्लेन बनेंगे। तो Bit-Plane Coding में हम एक मल्टी लेवल इमेज को सीरीज ऑफ बाइनरी इमेजेस में कन्वर्ट करेंगे और इन बाइनरी इमेजेस को कंप्रेस करेंगे कोई भी बाइनरी compression मेथड जैसे कि रन लेंथ एनकोडिंग यूज करके, जो हमने प्रीवियस वीडियो क्लास में पढ़ा है। ओके, तो ये फिगर एक इमेज के बिट प्लेन्स दिखा रहा है। बिट प्लेन 1 बना होगा सारे लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स से और बिट प्लेन 8 बना होगा सारे एमएसबी या मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स से हर एक पिक्सल के। ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि अगर ये हमारी Original Image है तो हम इसको 8 बिट प्लेन्स में स्लाइस कर सकते हैं, बिट प्लेन 1 से लेके बिट प्लेन 8 तक। तो यहाँ हर एक बिट प्लेन हर एक पिक्सल के एक एक बिट से बना होगा। ओके, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि इमेज की ज़्यादातर इंफॉर्मेशन बिट प्लेन 5 से लेके बिट प्लेन 8 तक मौजूद है और हम बिट प्लेन 4 भी यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा क्लियरिटी पाने के लिए। इसे इस तरह समझा जा सकता है। फॉर एग्जांपल, ये हमारी Original Image है जिसकी पिक्सल वैल्यू 0 से 7 के बीच में है और इसका मतलब ये है कि ये एक 3 बिट इमेज है क्योंकि और कंप्यूटर के अंदर ये पिक्सल वैल्यूज़ इस तरह से स्टोर होती है क्योंकि 6 की वैल्यू होगी 110, उसी तरह से 1 की वैल्यू होगी और 7 की वैल्यू होगी। तो अब बिट प्लेन स्लाइसिंग यूज़ करके हम इस 3 बिट इमेज के तीन अलग-अलग बिट प्लेन बनाएंगे। हमारा पहला बिट प्लेन बनेगा एमएसबी प्लेन, जो कि बना होगा सारे पिक्सल्स के मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स से। तो यहाँ पे मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट क्या क्या है? 110 का 1, फिर से 1।
इसी तरह से सेंटर बिट प्लेन बना होगा सारे पिक्सल्स की सेंटर वैल्यू से और एलएसबी प्लेन बना होगा सारे पिक्सल के एलएसबी से। ओके, अब इस तरह से स्लाइसिंग ख़त्म होने के बाद इन बिट प्लेन्स पे हम अलग अलग Image Compression टेक्निक्स अप्लाई कर सकते हैं। For example run length encoding, LZW coding etcetera. यहाँ पे Bit Plane Coding का थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन दिखाया गया है। फॉर एग्जांपल डेसिमल 3 को बाइनरी में 110 रिप्रेजेंट किया जाता है इस इक्वेशन को यूज़ करके। अब ये Bit Plane Coding का एक बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि ग्रे लेवल के छोटे से चेंजेस बिट प्लेन्स की कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी बढ़ा सकते हैं। अब मान लेते हैं कि एक इमेज है जिसके सारे पिक्सल्स की वैल्यू 127 और 128 है। हम देख सकते हैं कि बाइनरी में 127 और 128 एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है। उसका मतलब यह है कि उसके सारे बिट्स एक दूसरे से ऑपोजिट है और इसकी वजह से सारे बिट प्लेन्स में 1010 जैसी वैल्यूज़ होगी और हमें एक कंटिन्यूस पैटर्न नहीं मिलेगा जिसे हम कॉम्प्रेस कर सके। जबकि एक्चुअल इमेज में 127 और 128 एक दूसरे के पास पास है, इन दोनों की वैल्यूज़ बहुत कम वेरी होती है। तो इस डिसएडवांटेज को कैसे सॉल्व करेंगे? इसका सॉल्यूशन ये होगा कि हम बीसीडी कोड की जगह ग्रे कोड्स यूज़ करेंगे। मैथमेटिकली ग्रे कोड्स को इस इक्वेशन से मेंशन किया जा सकता है, जहाँ पे ये सिंबल एक्सक्लूसिव और ऑपरेशन दिखाता है और हम जानते हैं कि ग्रे कोड के लिए एडजेसेंट नंबर सिर्फ एक बिट से चेंज होते हैं या फिर डिफर करते हैं और इसकी वजह से हमें एक कंटिन्यूस पैटर्न मिलेगा बिट प्लेन्स में जिसको हम Compression के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ग्रे कोड इस्तेमाल करने के बाद 127 और 128 दोनों सिर्फ एक बिट से डिफर होते हैं, जिसकी वजह से बिट प्लेन में कंटिन्यूस पैटर्न मिलेगा और हम रन लेंथ कोडिंग जैसी टेक्निक यूज़ करके Compression अचीव कर सकते हैं। तो आइए Bit Plane Coding या Compression MATLAB में देखते हैं। ये प्रोग्राम वही प्रोग्राम है जो हमने ट्वेल्थ वीडियो क्लास में देखा है। सिर्फ मैंने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया है ताकि हम अनकॉम्प्रेस्ड इमेज और कॉम्प्रेस्ड इमेज को हार्ड डिस्क में राइट करते हैं और हम देख सकते हैं कि कितना Compression मिल रहा है। तो यहाँ हम एक कलर इमेज रीड कर रहे हैं और उसको ग्रे स्केल में कन्वर्ट करने के बाद हम कंप्यूटर के ई ड्राइव में आउटपुट अंडरस्कोर MATLAB में उसको स्टोर कर रहे हैं। आपको ये बात आपके पीसी के मुताबिक लिखना पड़ेगा। तो ये हमारी Original Image होगी जो इस फोल्डर में सेव होगी, कोई भी Compression technique such as Huffman coding या LZW coding इस्तेमाल करके। और आगे हम अलग-अलग बिट प्लेन्स एक्सट्रैक्ट करेंगे और उसको subplot करेंगे। और अब हम bitget यूज़ करके कुछ बिट प्लेन्स को कंबाइन करेंगे 8, 7, 6, 5 एंड 4, और हम बिट प्लेन 3, 2 और 1 को ओमिट कर देंगे या छोड़ देंगे और हमारी आउटपुट इमेज बनाएंगे जो हम फोल्डर में लिखेंगे। तो अब मैं मेरी Original Image और कॉम्प्रेस्ड इमेज दोनों को कंपेयर कर सकता हूँ। चलिए प्रोग्राम रन करते हैं।
तो ये हमारी Original Image है जिसको हमने अलग-अलग बिट प्लेन्स में स्लाइस किया है और रिकंस्ट्रक्शन के वक्त हम बिट प्लेन 4 से लेके बिट प्लेन 8 तक ही यूज़ करेंगे ताकि हमें compression मिले। और अगर लॉसलेस compression चाहिए तो कोई भी बिट प्लेन ओमिट नहीं करना है और हम अलग-अलग compression टेक्निक्स हर एक बिट प्लेन पे अप्लाई करेंगे। और जब हम Original Image और कॉम्प्रेस्ड इमेज को कंपेयर करते हैं तो देख सकते हैं कि दिखने में दोनों इमेज में कोई डिफरेंस नहीं है और तीन बिट प्लेन छोड़ने के बावजूद भी आउटपुट इनपुट के जैसा ही है। और आउटपुट फोल्डर जहाँ पे मैंने दोनों इमेजेस को सेव किया है वो ये है। अब दोनों इमेजेस की प्रॉपर्टीज़ देखते हैं। Original Image की साइज़ है 167 KB और कॉम्प्रेस्ड इमेज की साइज़ है 97.5 KB। तो जो compression रेशियो हमें मिल रहा है वो है अप्रॉक्सीमेटली 1.71, जो कि एक काफ़ी अच्छा compression रेशियो है। तो इस वीडियो क्लास के लिए इतना ही। Thank you very much.